पहले मैं पोएम और कहानियों के लिए कुछ बोलना चाहूंगा दर है तेरा ए खुदा दर है तेरा ए खुदा अर्जी मेरी है मेरा यहां आना कबूल कर या न कर मर्जी तेरी है मर्जी तेरी है जी मेरा नाम आजन सिंग है और मैं कुछ लिखाओं सायर, आप लोग को पचंद आए तो तालियों से, पहले एक छोड़ा सा सेर है, वो सुनाता हूँ, एक सकर्ना ही है, तो सूरत से कर सीरत में क्या रखा है, हुश्ण में क्या उलजता है जाकर उसकी जुल्फों में उलज, इसके बाद मैं अपनी पोएम पे आता हूँ वो चांद थी और मैं एक नजम था वो चांद थी और मैं एक नजम था प्यार से मूव आन कर रहा एक सक्स था हर किसी में उसकी ही परचाई दिखती थी हर किसी में उसकी ही परचाई दिखती थी मैं उससे दूर ना जा सका क्योंकि हर लर्की में उसकी ही अदाएं दिखती थी सुक्रिया वो चांद थी और मैं एक नजम था प्यार से मुवान कर रहा एक सक्स था अब तो हर खुब सुरत चहरा मुझे मुखोटा धारी लगता है अब तो हर खुब सुरत चहरा मुझे मुखोटा धारी लगता था उसे भूलने की चाहत में बेवज़े हसता था रोता था मुझे लगता था कि वो मुझे फसाने के कई नए नए इल्म ढूनती थी अब तो एक्स तो बस मुझे एक बिमारी लगती थी यहां पे दो वर्ट का मतलब मैं बता देता हूँ पहला मैं खाना जहां सड़ाप पिया जाता है दूसरा तवायफ इसका मतलब होता है कि मतलब जो वहां पे डांस करती है ना उनको तवायफ बोलते हैं किसी ने कहा मैं खाने जाकर जाम पी ले दोस्त किसी ने कहा मैं खाने जाकर जाम पी ले दोस्त वो याद नाएगी मैं खाने जाकर देखा तो हर तवायफ में तेरी ही परचाई थी वो चांद थी और मैं एक नज़ब था प्यार से मूब आन कर रहा एक सक्स था Thank you so much.